नमस्कार, आप देख रहे हैं TPV News और मैं हूं आपके साथ इंदु राठौड़। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे और नजर डालेंगे आज की कुछ अहम खबरों पर। कुम्हेर थाना इलाके में फौजी की गोली लगने से मौत हो गई। परिजनों ने बताया कि पिस्टल साफ करते समय अचानक गोली चल गई, जिससे उसकी मौत हो गई। कुम्हेर थाना अधिकारी हवा सिंह का कहना है कि सोहन सिंह के परिजनों ने उसकी हत्या की शिकायत दी है। जांच के बाद ही पूरा मामला साफ हो पाएगा। रानीवाड़ा कस्बे में दो मंदिर में देर रात दान पात्रों से चोर नकदी लेकर फरार हो गए। रानीवाड़ा में आए दिन पुलिस गश्त को धत्ता बताकर चोरी की वारदातों को लगातार अंजाम दिया जा रहा है, जिससे ग्रामीणों में भारी आक्रोश देखा गया। कस्बे में दिनों दिन चोरियों का ग्राफ बढ़ता जा रहा है। चोरी की सूचना पुलिस को दी गई, जिस पर पुलिस आगे की जांच कर रही है। झालावाड़ पुलिस अधीक्षक मोनिका सेन के निर्देशन में संगठित अपराध एवं अवैध कार्यों की रोकथाम हेतु जिला स्पेशल टीम व थाना रायपुर ने संयुक्त कार्रवाई की है। कार्रवाई में पुलिस ने एक किलो 900 ग्राम अफीम, मोटरसाइकिल जब्त कर दो तस्करों को गिरफ्तार किया है। खबर झालावाड़ से है, जहां पुलिस अधीक्षक मोनिका सेन के निर्देशन में संगठित अपराध एवं अवैध कार्यों की रोकथाम हेतु थाना भवानी मंडी द्वारा बड़ी कार्रवाई की गई। बता दें कि टीम ने कार्रवाई करते हुए दोहरे हत्याकांड में नौ महीने से फरार एक अभियुक्त को गिरफ्तार किया है। नाथद्वारा नगर पालिका में बजट बैठक एवं पट्टा वितरण कार्यक्रम में विधानसभा अध्यक्ष ने शिरकत की। कार्यक्रम की शुरुआत कल्चर सेंटर के लिए जमीन का पट्टा देकर की गई, जिसके बाद कल्याण विभाग की विकलांग योजना में एक लाभार्थी को स्कूटी भी वितरण की गई। इस दौरान विधानसभा अध्यक्ष ने कहा, वन विभाग की भूमि पर बसे लोगों के लिए जल्द ही भूमि का डाइवर्जन कर पट्टे देने का कार्य किया जाएगा।
नगर पालिका का विकास उसकी आय पर निर्भर करता है। जितनी आय बढ़ेगी उतना विकास के काम ज़्यादा हो सकते हैं। कि नगर पालिका का जब बजट पेश होता है तो उसमें जो कमिटेड लाइबिलिटी होती है, तनख्वाह, सैलरी, वो सब चीज़ें डिस्कस की जाती है। तो जिस तरह का बजट पेश किया उसमें लगता है कि आने वाले समय में विकास तीव्र गति से होगा, क्योंकि खुद के रेवेन्यू के साथ साथ डीएमएफटी के फंड और दूसरे फंड से भी पैसा आ रहा है। तो नगर पालिका के अंदर तो हम आशा करते हैं कि अच्छा विकास हो। चेयरमैन से बात की वो हमेशा और कानून है।
जेसीआई बूंदी ऊर्जा एवं रेड क्रॉस सोसाइटी के संयुक्त तत्वाधान में स्वैच्छिक रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया। बता दें कि शिविर में 30 यूनिट रक्तदान हुआ। media प्रभारी अंशुल भंडारी ने बताया कि शिविर का उद्घाटन कलेक्टर रेणु जयपाल और सभापति मधु नवाल द्वारा किया गया। विश्व सामाजिक न्याय दिवस पर राजकीय सामान्य चिकित्सालय नसीराबाद में राष्ट्रीय लोक अदालत का प्रचार प्रसार किया गया। साथ ही लोगों को बताया कि लाखों केस कोर्ट में पेंडिंग है। अपने केस के चक्कर में एक व्यक्ति का समय, धन और मानसिक स्वास्थ्य सबकी हानि होती है, लेकिन अगर लोक अदालत का दरवाजा खटखटाया जाए तो कई केस का निपटारा जल्द ही हो सकता है।
खबर केशोरायपाटन से है, जहां Rajasthan शिक्षक संघ की एक बैठक आयोजित हुई। बैठक में जीपीएफ, एसआई, सीएफई आदि की कटौतियों में आ रहे अंतर के समाधान के लिए जिला कलेक्टर को ज्ञापन देने का प्रस्ताव लिया गया। साथ ही नवीन सेवा नियमों में संशोधन, शिक्षकों के वित्तीय प्रकरण के निस्तारण पर भी चर्चा की गई। डिस्ट्रिक्ट क्लब बूंदी के बैडमिंटन हॉल जीर्णोद्धार कार्य का भूमि पूजन किया गया, जिसमें विधायक अशोक डोगारा मुख्य अतिथि रहे। भूमि पूजन विधिवत मंत्रोच्चार के साथ किया गया। इस दौरान विधायक ने कहा कि जिला बैडमिंटन संघ द्वारा राशि स्वीकृत की गई है। लाडनूं उपखंड के संत मुक्तिराम गौशाला में गोवंश के लिए छप्पन भोग का आयोजन किया गया। इस अवसर पर भामाशाह दिलीप कुमार राजगढ़िया एवं उनके परिवार द्वारा पूरी गौशाला का अवलोकन भी किया गया और गायों को छप्पन भोग अपने हाथों से खिलाया। फिलहाल के लिए इतना ही, तब तक के लिए देखते रहें TPV News.